Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए 2018 की नई नियुक्तियों से रिलेटेड current affairs के क्वेश्चन लेकर आया हूं, जैसे कि पांच राज्यों के नए मुख्यमंत्री, भारतीय रिजर्व बैंक के नए गवर्नर कौन बने और भारत के नए मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन बने हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। इसलिए इस वीडियो को आप स्किप ना करें, अंत तक देखें। और यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको एग्जाम से रिलेटेड डेली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, इस वीडियो को शेयर करके अपने सभी दोस्तों के साथ उनकी हेल्प जरूर करें। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं फटाफट। पहला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस क्रिकेटर को भारत की महिला क्रिकेट टीम का कोच के रूप में नियुक्त किया गया है? दोस्तों आपको बता दें कि रमेश पोवार के बाद पूर्व सलामी बल्लेबाज डब्ल्यू बी रमन को 20 दिसंबर को भारतीय महिला टीम का नया कोच नियुक्त किया गया है, यानी कि इसका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। इससे पहले थे रमेश पवार, अब बन गए हैं डब्ल्यू बी रमन। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि भारत की महिला क्रिकेट टीम की जो कैप्टन है वो O D I captain है, यानी एक दिवसीय मैचों के कैप्टन है, वो है मिताली राज। और टी ट्वेंटी की बात करें ट्वेंटी ट्वेंटी की, तो वो कैप्टन है हरमनप्रीत कौर, ठीक है। और दोस्तों अभी हाल ही में महिलाओं का विश्व कप जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था, ये वेस्टइंडीज में हुआ था और इसमें ऑस्ट्रेलिया विजेता थी। चौथी बार खिताब ऑस्ट्रेलिया जीती है, ठीक है। तो ये आप जरूर पॉइंट याद रखिएगा, वेस्टइंडीज में हुआ है, ठीक है। अब नए कोच बन गए भारत की महिला क्रिकेट टीम के डब्ल्यू बी रमन। इतने पॉइंट याद रखिएगा, आपका एग्जाम से जरूर पूछा जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री कौन बने? तो हालांकि ये काफ़ी सिंपल आपको पता होगा, छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री बन गए भूपेश बघेल, ऑप्शन सी, ठीक है, भूपेश बघेल बन गए। छत्तीसगढ़ के राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल। दोस्तों छत्तीसगढ़ में टोटल विधानसभा की नब्बे सीटें, नाइन्टी सीटें हैं, इसमें से सिक्सटी एट सीट मिली थी कांग्रेस सीट को, ठीक है। और दोस्तों आपको बता दें छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर। और छत्तीसगढ़ के दोस्तों जो क्वेश्चन पूछा था छत्तीसगढ़ से रिलेटेड, छत्तीसगढ़ का गठन कब हुआ था? एक नवंबर सन 2000 में, ठीक है, एक नवंबर सन 2000 में मध्य प्रदेश से अलग होकर छत्तीसगढ़ का गठन हुआ था। और दोस्तों यहाँ पे बता दें कि जो इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान है ये छत्तीसगढ़ में स्थित है, इससे क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये आप याद रखिएगा। छत्तीसगढ़ के पहले मुख्यमंत्री कौन है? तो अजीत जोगी थे, और दूसरे थे रमन सिंह। अब ये तीसरे नंबर के मुख्यमंत्री बन गए भूपेश बघेल जी, ठीक है। तो वर्तमान मुख्यमंत्री भूपेश बघेल। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिसंबर 2018 में किसे भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान यानी F T I I film and television institute of India के चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो, तो दोस्तों एफ टी I आई का नया अध्यक्ष बन गए हैं बृजेंद्र पाल सिंह, यानी कि इसका ऑप्शन है करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इससे पहले अनुपम खेर थे, उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था, तो अब नया अध्यक्ष बना दिया गया बृजेंद्र पाल सिंह को। देखिए दोस्तों एफ टी I आई इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा, film and television institute of India. इसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन सिक्सटी में, उन्नीस सौ साठ में। इसकी इसका हेडक्वार्टर है पुणे महाराष्ट्र में, ठीक है। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के अंतर्गत ये कार्य करता है ये, ठीक है, संस्थान। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने? दोस्तों, मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं कमलनाथ जी। ठीक है, कमलनाथ जी। मध्य प्रदेश के गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। इन्होंने ही पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई है। इससे पहले थे शिवराज सिंह चौहान। और मध्य प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? एमपी के मध्य प्रदेश की परीक्षाओं में पूछा जाता है। पंडित रविशंकर शुक्ल थे मध्य प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री और वर्तमान में कमलनाथ बन गए हैं। ठीक है, तो ये फैक्ट याद रखिएगा। हालांकि पांच राज्यों के जितने भी नए विधानसभा चुनाव हुए हैं उससे रिलेटेड मैं मुख्यमंत्रियों से रिलेटेड एक वीडियो बना चुका हूँ, तो आपको ये क्वेश्चन पता होगा, लेकिन रिवीजन हो जाएगा यदि आपको पता है, नहीं पता है तो ये याद करते चलें। 2018 में विधानसभा चुनाव के बाद मिजोरम के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? दोस्तों, मिजोरम के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं जोरमथंगा, ऑप्शन सी। ठीक है, जोरमथंगा। इससे पहले कौन थे? ललथन हवाला। ठीक है, ये थे। अब नए बन गए हैं जोरमथंगा। मिजोरम की राजधानी क्या है? आइजोल है। मिजोरम के गवर्नर है के राजशेखरन। ठीक, के राजशेखरन गवर्नर हैं। ठीक है, तो राज्यपाल भी याद रखिएगा कि चूंकि मुख्यमंत्री नए बने इसलिए राज्यपाल से भी रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तेरह दिसंबर दो हज़ार अठारह को तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो लगातार दूसरी बार दोस्तों तेलंगाना के नए सीएम बन गए हैं के चंद्रशेखर राव, यानी कलवकुंतला चंद्रशेखर राव। ठीक है, और तेलंगाना के गवर्नर कौन है? ई एस एल नरसिम्हन है। ठीक है, ई एस एल नरसिम्हन है। तेलंगाना का दोस्तों गठन कब हुआ था? दो जून 2014 को आंध्र प्रदेश से अलग होकर तेलंगाना भारत का नया राज्य बना था। दो जून 2014 को तेलंगाना की राजधानी क्या है? हैदराबाद। और नए मुख्यमंत्री लगातार दूसरी बार बन गए हैं कलवकुंतला चंद्रशेखर राव। तेलंगाना राष्ट्र समिति की इनकी पार्टी का नाम है। ठीक है, तेलंगाना टीआरएस। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक के नए गवर्नर कौन बने? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आरबीआई के नए गवर्नर बन गए हैं शक्तिकांत दास, यानी कि इसका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। ये पच्चीसवें नंबर के गवर्नर इनको बनाया गया। इससे पहले कौन थे? उर्जित पटेल। उर्जित पटेल के बाद ये शक्तिकांत दास को बनाया गया है। उर्जित पटेल ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आरबीआई से रिलेटेड आपको सारे फैक्ट मैं बता देता हूँ। आरबीआई की स्थापना हुई थी एक अप्रैल 1935 को। ठीक है, एक अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई थी, याद रखिएगा। आरबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई में। हिल्टन यंग आयोग की अनुशंसा पर आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास में। ठीक है, 1949 में इसका राष्ट्रीयकरण होता है, एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास में। ठीक है, आरबीआई के पहले गवर्नर कौन थे? ओसबॉर्न स्मिथ थे। ठीक है, तो आरबीआई का वर्तमान कौन है, लेटेस्ट अभी नियुक्त हुए हैं तो शक्तिकांत दास, इससे पहले उर्जित पटेल थे। तो आपको याद रखना है शक्तिकांत दास आरबीआई के नए गवर्नर बन गए हैं। अगला क्वेश्चन है एस डब्ल्यू I F T यानी SWIFT, society for world wide interbank financial telecommunication के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अरुंधति भट्टाचार्य। पूर्व एसबीआई अरुंधति भट्टाचार्य को स्विफ्ट इंडिया घरेलू सेवाओं की स्विफ्ट की स्थानीय इकाई यानी विश्वव्यापी इंटरबैंक वित्तीय दूरसंचार सोसाइटी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है अरुंधति भट्टाचार्य को। ठीक है, तो याद रखिएगा।
क्वेश्चन नाइन्थ है, किसे सात दिसंबर 2018 को अगले मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये किया गया है कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम को। भारत का अगला मुख्य आर्थिक सलाहकार किसको नियुक्त किया गया है? कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम को। और वर्तमान में भारत के वित्त सचिव कौन है? फाइनेंस सेक्रेटरी हैं अजय नारायण झा। इनकी भी अभी हाल ही में नियुक्ति हुई है, इसलिए याद रखिएगा अजय नारायण झा, ठीक है। और मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में कौन बन गए हैं? कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। संघ लोक सेवा आयोग यानी UPSC, UPSC union public service commission का नया चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? अरविंद सक्सेना को। किसको? अरविंद सक्सेना को। इनकी अब जो है दो हज़ार बीस तक इनका कार्यकाल रहेगा, ठीक है। अरविंद सक्सेना जी यूपीएससी के अध्यक्ष बन गए हैं। यूपीएससी क्या है ये? आईएएस, आईपीएस, आईएफएस जितने भी क्लास के ऑफिसर इनकी एग्जाम कंडक्ट करता है संघ लोक सेवा आयोग। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित प्रसिद्ध भारतीय व्यवसायियों में से किसे राष्ट्रीय कौशल विकास निगम नियुक्त किया गया है? दोस्तों आपको बता दें, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय द्वारा ए एम नाइक को, ठीक है, ए एम नाइक को राष्ट्रीय कौशल विकास निगम का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, ठीक है। नया चेयरमैन किसको नियुक्त किया गया? राष्ट्रीय कौशल विकास निगम का ए एम नाइक को। परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के अध्यक्ष रूप में किस प्रसिद्ध वैज्ञानिक को नियुक्त किया गया है? दोस्तों परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के अध्यक्ष रूप में नियुक्त किया गया है एन आर गुंटूर, यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। एन आर गुंटूर को परमाणु ऊर्जा नियामक के अध्यक्ष के रूप में चुन लिया गया है, ठीक है। ये आप याद रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का गठन हुआ था पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ तिरासी को, भारत के राष्ट्रपति के आदेशों के अनुरूप ये किया गया था, ठीक है, पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ तिरासी को नाइनटीन एट्टी थ्री में। नवंबर 2018 में भारत के नए मुख्य निर्वाचन आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो भारत के दोस्तों नए मुख्य निर्वाचन आयुक्त बन गए सुनील अरोड़ा जी। ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इससे पहले कौन थे? ओपी रावत थे। अब वर्तमान में बन गए उनकी जगह सुनील अरोड़ा जी को बनाया गया है। भारत के पहले मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? सुकुमार सेन थे। कौन थे? सुकुमार सेन, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नया प्रत्यक्ष कर कानून तैयार करने के लिए गठित टास्क फोर्स के संयोजक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अखिलेश रंजन को, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, अखिलेश रंजन। यूनिसेफ द्वारा भारत के उत्तर पूर्व क्षेत्र के पहले युवा पक्षकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नाहिद आफरीन, ऑप्शन बी। ये असम की मशहूर गायिका है नाहिद आफरीन को पूर्वोत्तर में बाल अधिकारों की लड़ाई के लिए यूनिसेफ की ओर से युवा पक्षकार यानी यूथ एडवोकेट नियुक्त किया गया है। यूनिसेफ का फुल फॉर्म क्या? U N I C E F. इसका फुल फॉर्म क्या है? United Nations International Children Emergency Fund, ठीक है। तो ये किया गया है युवा पक्षकार यानी यूथ एडवोकेट नाहिद आफरीन को।
इंटरपोल के अध्यक्ष रूप में निम्नलिखित में से किसे नियुक्त किया गया है? यानी इंटरनेशनल पुलिस के अध्यक्ष रूप में किसे नियुक्त किया गया है? किया गया है किम जोंग यांग को, ऑप्शन सी किम जोंग यांग को, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। किस व्यक्ति ने मालदीव के सातवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? मालदीव के सातवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ किसने ली है? ये इब्राहिम मोहम्मद सोली, ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। मालदीव के सातवें राष्ट्रपति के रूप में इब्राहिम मोहम्मद सोली। निम्नलिखित में से किसे यूनिसेफ इंडिया के युवा राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? हिमा दास को, ठीक है। अभी हमने जो क्वेश्चन देखा था उसमें यूथ एडवोकेट नियुक्त किया गया था यूनिसेफ का, और इसमें यूनिसेफ इंडिया का युवा राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है किसको? हिमा दास को, भारतीय धाविका, ठीक है, भारतीय धावक हिमा दास को यूनिसेफ इंडिया का राजदूत नियुक्त किया गया है, ऑप्शन सी। नीति आयोग द्वारा बनाई गई हिमालयी राज्य क्षेत्रीय परिषद के अध्यक्ष रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वी के सारस्वत को, ठीक है। नीति आयोग द्वारा बनाई गई हिमालयी राज्य क्षेत्रीय परिषद के अध्यक्ष रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वी के सारस्वत को। निम्नलिखित में से किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिका के अपील कोर्ट मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? किया गया है नियोमी राव को, ऑप्शन डी, ठीक है, नियोमी राव। निम्नलिखित में से किसे भारत के प्रतिस्पर्धा आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? दोस्तों प्रतिस्पर्धा आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है पूर्व आईएएस अधिकारी Ashok Kumar Gupta, option B correct हो जाएगा, ठीक है। प्रतिस्पर्धा आयोग का चेयरमैन किसको नियुक्त किया गया? अशोक कुमार गुप्ता को। तो ये थे दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट नियुक्तियों से रिलेटेड क्वेश्चंस। यदि ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें और ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।